नमस्कार SPN 9 News में आपका स्वागत है राजदानी दिल्ली के जंतर मंतर पर इन दिनों पहलवानों का विरोध प्रदर्शन अभी भी जारी है इस से पहले आपको बता दें कि भारती जंता पार्टी की तरफ से भी चुप्पी तोड़ी नहीं गई है ना ही ब्रेजबूशन सरन सिंग के खिलाफ कोई एक्शन लिया गया है दिल्ली पुलिस भी मातर FIR दर्श करने के बाद तमाम जाच में तो जोटी है लेकिन कोई सबूत सामनी लेकर नहीं आ रही है शिकायत करताओं ने शिकायत दर्श करवाई है लेकिन इस पर भी कोई संग्यान नहीं लिया जा रहा है इसे बीच अब बजरंग पुनिया जो महिला पहलवान की लाडियों का समर्थन कर रहे हैं और उनके नेतरित में जंतर मंतर पर धरना प्रदर्शन चल रहा है अब उन पर ही सवाल खड़े किये जा रहे हैं दरसल आपको बता दें कि पहलवान बजरंग पुनिया भी इस विरोध प्रदर्शन में शामिल हैं विरोध के बीच उन्होंने बजरंग दल पर जारी विवात को लेकर भी अपने इंस्टाग्राम अकाउंट पर एक पोस्ट शेर किया था लेकिन इससे कुछ ही देर बाद उन्होंने अपना पोस्ट डिलीट भी कर दिया था आपको बता दें कि पोनिया ने अपने इंस्टाग्राम अकाउंट पर हिंदू संगठन बजरंग दल के सपोर्ट में एक स्टोरी शेर की थी जिसमें उन्होंने एक फोटो डाली थी जिसमें लिखा था मैं बजरंगी हूँ और मैं बजरंग दल का समर्थन करता हूँ इस फोटो की कैप्शन में लोग इसे वाट्सप स्टेटस और डिस्पले पिच्चर पर लगाने की अपील कर रहे हैं क्योंकि यहां पर देखा जा रहा है कि बजरंग पुनिया महिला पहलवान खिलाडियों का समर्थन करते वे भारते जंता पार्टी पर निसाना साथ रहे हैं ब्रेज बूशन सरन सिंग की खामियों को दिखा रहे हैं वो जिस तरीके से महिलाओं के साथ विवार करते थे उनके सक्चायों को बता रहे हैं लेकिन इसी बीच आप यह देखेंगे कि बजरंग पुनिया का एक पोस्ट उन पर ही सवाल खड़े कर देता है कि आप भार पोस्ट नहीं था ब्रेज बूशन सरन सिंग पर जो आरोप लगे हैं उन्हें तो हम साबित करके रहेंगे यहां पर उनकी सच्चायों को तो हम दिखा के रहेंगे लेकिन जिस तरीके से यहां पर बजरंग बली की बात होती है तो मैं भी उनका समर्थन करता हूं लेकिन इस बजरंग बली का समर्थन करता हूं बजरंग डल का समर्थन करता हूं तो ऐसे में क्या दिखा जा है कि बजरंग पुनिया की यहां पर कोई और खेल खेलते में नजर आ रहे हैं यह साथ तोर पर उनका यह कहना सही है कि बजरंग बली के समर्थन में उतरना कोई गलत बात नहीं है लेकिन जिस तरीके से यहां पर इसको लेकर हंगामा शुरू किया जा रहा है इसको लेकर राजनीति की जारी यह सरासर गलत है क्या है आपके राय कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं धन्यवाद